गुड इवनिंग दोस्तों, आज आप सबके बीच एक बहुत ही ज़्यादा ख़ास इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ और वो इंफॉर्मेशन मेरे खुद के जीवन से संबंधित है। मेरे जीवन के जो भी अनुभव रहे हैं उनके निचोड़ से संबंधित है। वो इंफॉर्मेशन कुछ इस तरीके की है कि मैं अपने जल्द ही रिटायरमेंट की घोषणा करने वाला हूँ। आप लोग कहोगे रिटायरमेंट, अभी तो जो है वो संसार से लोग रिटायरमेंट लेते हैं, फिर आध्यात्मिक हो जाते हैं, बाबा हो जाते हैं, आप अध्यात्म से भी रिटायरमेंट लोगे? हाँ, मुझे ऐसा लगता है मेरे जीवन के अनुभवों से जो मैं गुजरा हूँ उसके बाद मुझे ऐसी प्रतीति होती है कि अब वक्त आ गया है कि जल्द ही मैं अपने रिटायरमेंट की बात करूं। लेकिन रिटायरमेंट से पहले एक जिम्मेदारी होती है कि वो जगह भी भर दूं जो मेरे जाने के बाद कमी महसूस ना कराए। इसके पीछे बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे अनुभव हैं और मैं एक एक करके सबसे सब बात करना चाहता हूं। आज जितनी कर सकूंगा उतनी करूंगा, इस विषय पे आगे भी करूंगा। और ये वीडियो केवल उनके लिए नहीं है जो आध्यात्मिक हैं, ये केवल उनके लिए नहीं है जो संसारिक है, बल्कि संसारिक लोगों के लिए भी हैं, आध्यात्मिक लोगों के लिए भी हैं और अध्यात्म में जो अपने आप को गुरु समझते हैं, हो गए हैं, उनके लिए भी हैं। इसकी शुरुआत करने से पहले मैं एक चीज का बहुत स्पष्ट वर्णन कर दूं और वो ये है कि जो पिता या जो गुरु सही समय आने पर जिम्मेदारी अपने शिष्यों और पुत्रों को नहीं सौंपता, वो कहीं ना कहीं उनके साथ अन्याय करता है। तो जो शिष्य थोड़े से सहज स्वभाव के होते हैं उनको वो शायद अन्याय दिखता नहीं, जो थोड़े एग्रेशन में होते हैं उनको वो अन्याय दिखता है और फिर वो अन्याय उनको विरोध की तरफ ले जाता है।
एक पिता अच्छा वही है जो वक्त आने पर अपने दुकान की चाबी अपने बच्चे के हाथ में देखे, उसको आगे बढ़ने की प्रेरणा दे। उसी तरीके से एक गुरु की भी ज़िम्मेदारी होती है। वो ज़िम्मेदारी है कि उसके साथ चलने वाले जो शिष्य हैं, जो भी उसको मानते हैं, जिन्होंने भी अपना जीवन दिया है, समय दिया है, एक समय उन लोगों को मौका दिया जाना चाहिए कि वो अपनी बात संसार के सामने रखें। इसमें कई कारण हैं। इसमें सिर्फ़ एक कारण अगर आपने देखा तो चूक गए, और अगर एक कारण सोचा और आपने वीडियो बंद किया तो बिल्कुल चूक गए। इसलिए पूरा सुनना या आखिर तक सुनना बहुत काम का है। पहली बात तो यह है कि सबसे बड़ा कारण है कि अध्यात्म के रास्ते पे कई तरीके के भ्रम हैं, कई तरीके के। उनमें से सबसे बड़ा जो भ्रम है वो एनलाइटमेंट का है। और एनलाइटमेंट का भ्रम तभी गिरता है जब आप एनलाइटेड हो जाते हो। और जब आप एनलाइटमेंट को उपलब्ध होते हो तो भ्रम जो गिरता है, उस भ्रम को गिरने के बाद आपका जो जीवन होता है वो इतना निराला होता है कि आध्यात्मिक लोगों को तो समझ में नहीं आता। एक बुद्ध पुरुष का जीवन साधक के लिए समझना बहुत मुश्किल है। हाँ, एक साधक का किसी बुद्ध पुरुष के प्रेम में पड़ जाना आसान है, लेकिन उसके जीवन को समझना बहुत मुश्किल है। मैंने अपने पूरे जीवन से जब मैं साधक था तो मैंने साधकों को संदेश दिया। जब मैं अपनी साधना पूर्ण किया तो मेरा फ़र्ज हुआ कि जो भ्रम पैदा हो जाते हैं साधकों के मस्तिष्क में, जो मैं समझता था, खुद गुजरा उससे, उन भ्रमों की ज़्यादा से ज़्यादा चर्चा कर सकूँ, उन भ्रमों को गिरा सकूँ। और उसके बाद आज मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं उन गुरुओं को, अध्यात्म के उन लोगों को जिनके पास कुछ लोग बैठे हैं, उनके लिए संदेश दे सकूँ कि तुम्हारी जिम्मेदारियाँ क्या हैं। मैं इस बात का स्पष्ट करता हूँ, मैंने कभी किसी को नहीं कहा कि मैं तुम्हें एनलाइटमेंट दे सकता हूँ, मैं नहीं दे सकता। हाँ, कुछ लोग होंगे जो मुझसे चुरा लेंगे, कुछ लोग होंगे जिनका दिया इतने निकट आ जाएगा मेरे कि बिना प्रयास के जल उठेगा, लेकिन मैं अपने दिए, दिए को जबरदस्ती किसी के निकट नहीं ले जा सकता। ये मेरी मजबूरियों में एक है, और उसका कारण यह है कि मेरे पास मन नहीं।
जिस दिए के पास मन होगा, मन की समाप्ति के लिए, मन को मार डालने के लिए, मन की हत्या कर देने के लिए, वो दिया उस मन के सहारे मेरे दिए के निकट आएगा। लेकिन मेरे पास कोई मन नहीं है। करुणा छोटा सा एक मन है, लेकिन वो करुणा कभी भी मेरे उस चित्त पे इतनी हावी नहीं हो पाती जो मुझे उस तरीके का मन बनाए कि मैं दियों के पास जा जा के उनको टच करके जलाने की कोशिश करूं। निश्चित ही आवाज देना मेरा काम है, लेकिन मैं दियों को आवाज नहीं दे रहा, मैं तो सिर्फ जल रहा हूं। बुझे हुए दियों को अगर मुझे देख के याद आ जाए जलने की, उनका स्वागत है। फिर जब मैं किसी को दे नहीं सकता और फिर भी मेरे पास लोग उपस्थित हैं, तो उनके लिए मैं क्या कर सकता हूं? तो आपने सुना होगा कि धर्म जगत पे सबसे बड़ी जो रुकावट है वो रुकावट है गुरुडम, गुरु होने का दम्भ। ये गुरु होने का दम्भ रुकावट क्यों है? अंतिम रुकावट क्यों है? और अगर अंतिम रुकावट है और इस गुरुडम को गिराया जा सके तो इसका मतलब फिर मोक्ष है। तो हमें समझना पड़ेगा कि गुरु होने का दंभ आता कहां से। गुरु होने का दंभ ज्यादातर शिष्यों के अंदर गुरु के प्रति जो आकर्षण है उसकी, कहते हैं कि हर क्रिया की प्रतिक्रिया है। वो जो आकर्षण है उसकी प्रतिक्रिया में एक गुरु से जलन भी है। हर शिष्य जो गुरु को बहुत प्रेम करता है, कहीं एक छोटे से कोने में बैठा हुआ उसका एक मन उसके प्रति जलन से भरा होता है, और वो चिंगारी जब भड़कती है तो अहंकार फिर गुरुडम का रूप ले लेती है, क्योंकि उसको गुरु को नीचा दिखाने के लिए खुद गुरु होना है। और वो जो चिंगारी भड़कती है उसके अहंकार की आग में उसका गुरु बनने का दंभ उस स्थिति पे नहीं पहुंचता कि उसके पार चला जाए। तो ज्यादातर सब उससे मर जाते हैं, उसी से नीचे आ जाते हैं। लेकिन इससे पहले कि वो चिंगारी भड़के, अगर उसको गुरु के संरक्षण में ही ऐसा अवसर मिल जाए जिसमें उसके गुरुडम की परीक्षा भी हो और हंसते हंसते उसके पार जाने का खेल भी, तो ये एक बड़ी खूबसूरत घटना घटती है। धर्मों में गुरु के, हर गुरु के सानिध्य में एक, एक परंपरा चली है। सही अर्थों में अगर कोई गुरु होगा तो उसके नीचे एक परंपरा चली होगी, और वो होती है कि जो गुरु का प्रचार करते हैं उसके शिष्य, इसको क्या बोलते हैं, क्या नाम देंगे,
संदेश वाहक जो बनते हैं।
संदेश वाहक जो होते हैं, धर्म गुरु,
हाँ, गुरु का संदेश देशना को फैलाते
धर्मदूत।
धर्मदूत।
हैं।
तो धर्मदूत जो होते हैं वो संदेशवाहक होते हैं, जो उनको आगे लाने का काम किया जाता है। वो वही बात है जो मैं कह रहा हूं, कोई मैं कोई अद्भुत बात नहीं कह रहा हूं, लेकिन शायद पहली बार कह रहा हूं, ये अद्भुत है। उसके पीछे के कारण भी बता रहा हूं, क्योंकि मेरा मालूम, मेरा मानना है कि जब आपको सब कुछ पता हो और उसके बाद भी आपके लिए चीज खेल हो जाए तब तो मजा हुआ। आप चोरी कर नहीं सकते और कहते हैं हम चोर नहीं हैं, तो ये कोई बात नहीं हुई। चोरी के अवसर मौजूद हों, आप चोरी ना करें तो आपकी ईमानदारी है। इसलिए मैं जीवन के सारे राज खोल देना चाहता हूं, और उन सब राजों को खोल देने के बाद भी कोई जीवन से प्रेम करे और राजों के संबंध में लगातार अपनी आंखें खुली रखे, उत्सुकता बरकरार रखे, तो मजा कुछ और होता है। ये जानते हुए कि भूत नहीं होता, भूत की खोज में निकलना और भूत के लिए लगातार अपने हृदय को खोले रखना, ये कोई एडवेंचरस ही समझ सकता है। तो फिलहाल ये धर्मदूत का जो कार्य होता है ये बड़ा अनूठा है। और अगर किसी गुरु ने अपने किसी शिष्यों को धर्मदूत बनाया तो निश्चित ही वो शिष्य सौभाग्यशाली हैं, क्योंकि उनको एक अवसर मिला उस गुरुडम से पार जाने का, गुरु के सानिध्य में ही। मैं इसकी एक छोटी सी मिसाल देता हूं। मैं क्योंकि ओशो की अक्सर बात करता हूं, आप लोग कहोगे फिर वही आ गई। ओशो के जो धर्मगुरु थे आनंद स्वभाव, मैं उनसे मिला, मेरी उनसे कुछ चर्चाएं हुई, कुछ थोड़ी सी बातें थी मैंने उनसे पूछी कभी। मैंने कहा स्वामी जी एक बात बताएं, आप शिविर कराते हैं, आप कहते हैं ये करो इससे कुंडलनी जगेगी, क्या आपकी जगी? बहुत ईमानदार व्यक्ति थे, उन्होंने कहा नहीं जगी।
तो मैंने कहा, फिर जब नहीं जगी तो अपने गुरु का प्रचार क्यों करते हो, या लोगों से क्यों कहते हो कि कुंडली जगेगी? तो उन्होंने कहा, मुझे इससे लेना देना नहीं है कि जगती है या नहीं जगती है, लेकिन मैं जिसके प्रेम में हूं उसने ऐसा कहा, इसलिए मैं बिल्कुल उसकी बात उसके तरीके से आप तक पहुंचा देता हूं। आप करें, भगवान आपका भला करें, आपकी जग जाए। तो मैंने कहा, क्या आपको उत्सुकता नहीं होती कि आपकी भी जग जाए? बोले नहीं, मुझे कोई उत्सुकता नहीं है, ना कुंडली जगने की ना ना जगने की। जग जाए तो ठीक, ना जगे तो ठीक। तो मैंने कहा कि आप अपने को किस श्रेणी में रखेंगे, क्या आप पूर्ण हो गए? उन्होंने कहा, सच बात तो यह है कि मुझे इतना प्यारा गुरु मिला है कि मुझे अपनी पूर्णता का कोई लेना देना नहीं। मैं अपने आने वाले और जन्म भी इस गुरु के कार्य में लगा दूं तो मैं सौभाग्यशाली हूं। मुझे इस बात को कहते कोई झिझक नहीं है कि वो पूर्ण थे। पूर्णता का अर्थ ही होता है प्रेम से भर जाना, अपने प्रति या गुरु के प्रति। तो वो जो प्रेम से भर जाना है वही तो पूर्णता है, और क्या है? एक हृदय जो प्रेम से भर गया हो, जिसके पास अब विषाद के लिए जगह ना बची हो, जिसके पास और कुछ सोचने का आप समय ना हो, और पूर्णता क्या होती? तो वो पूर्ण थे। और इस पूर्णता में सहभागी बना, उनकी वो यात्रा करना जो उनके गुरु ने उनको जिम्मेदारी सौंपी उसके साथ। तो धर्म गुरु किसी को नियुक्त करना पहले तो गुरु के लिए जिम्मेदारी का काम है। निश्चित ही बीज देखा होता है कोई ऐसा, उसको एक जिम्मेदारी सौंपी जाती है। फिर उसके बाद उसका थोड़ा सा ध्यान रखना, आशीष से भरना उसके प्रति, ये सब आगे की चीजें हैं, खाद पानी वाली बात। तो कहीं ना कहीं मैंने भी एक लंबे समय में ये महसूस किया कि मेरे साथ यहाँ उपस्थित बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनके अंदर इस तरीके की अवस्था है।
कि मैं उनको उस काम में लगाऊँ जिस काम के लिए मेरा जीवन लगा रहा। और क्योंकि वो मेरे प्रेम में है तो निश्चित ही वो उस ज़िम्मेदारी को उठाते हुए अपना ही जीवन महसूस करेंगे, अपना ही चीज़ महसूस करेंगे। और कोई बहुत लंबी चौड़ी कोई मेरी चाहे रही नहीं। एक सखा परिवार है, ये आपके सम, सामने है, और ये मेरी चाह से नहीं जन्मा है, ये मेरी चाह से नहीं जन्मा है, ये मेरे गर्भ में था, मैं इसको लेके पैदा हुआ था। एक चिट्ठी थी जो मेरे हाथ में पैदा होते ही थी, जिसको पढ़ पढ़ के मैं अपने जीवन को चलता रहा, और आज ये परिवार है और बहुत खूबसूरत परिवार है। तो इसी परिवार के कुछ बच्चे हैं जिनको आने वाले समय में अब ये ज़िम्मेदारी मिलने वाली है कि वो आपसे संबोधित हों, आपसे चर्चा कर सकें। लेकिन मैंने हमेशा ही जीवन में एक नए ढंग से धर्म को, धर्म जगत को देखा है और दिखाने की कोशिश भी की है। मेरा मानना है कि हर व्यक्ति एक अनूठा स्वभाव लेके पैदा होता है। कोई योगी का स्वभाव लेके पैदा होगा, कोई भक्त का, कोई तांत्रिक स्वभाव का होगा तो किसी के लिए ध्यान मार्ग होगा, कोई क्रांति से गुजरेगी स्त्री तो कोई सौम्यता से स्वीकार कर लेगी सब कुछ। अपने अपने तरीके के मार्ग हैं, अपने अपने तरीके के मार्ग। लेकिन आज जो शिविरों का प्रारूप है, जिस तरीके के ध्यान शिविर पूरे दुनिया में होते हैं, उनके प्रारूपों में एक भी शिविर में ये वर्णन नहीं है कि किस प्रकार के लोगों के लिए वो शिविर है। एक भी। बस वहाँ निमंत्रण है, चले जाओ, सबके लिए सबकी कहानी हो रही है। मैं इसका हमेशा से विरोधी रहा। मैं बुला तो सबको लेता था अपने पास, लेकिन मैंने सबको ध्यान नहीं दिया। किसी को जगत में धक्का दिया तो किसी का जगत छुड़वा दिया। मेरे ऊपर यह इल्ज़ाम बहुत है कि मैंने घरों, लोगों के घर छुड़वाए, लेकिन मैं आपको आने वाले समय में उन लोगों के बारे में बताऊँगा जिनको घर से जोड़ा, जिनको उनके घर से जोड़ के उनको एक अलग ढंग के जीवन की तरफ़ ले गया। तो कुल मिला के बात ऐसी है कि यहाँ इस सखा परिवार में मैं चाहता हूँ कि निमंत्रण हर व्यक्ति को हो, लेकिन उसके लिए यहाँ पे जो लोग उसके लिए सहयोगी बने यात्रा में, वो लोग कई डायमेंशन के हों।
जैसे एक बगिया में आप जाते हैं, वहां तरह तरह के फूल होते हैं, आपको जो फूल चाहिए आप चुन लेते हैं, जिसकी खुशबू आपके नशापुट को प्यारी लगे वो आप चुन लेते हैं। उसी प्रकार एक शिविर में इतने प्रकार के फूल आपके सामने आ सकते हैं कि जिनमें से आप किसे चुनेंगे आपको भी पता नहीं होगा। और जो फूल आप चुने, जो आपके नशापुट को खुशबुओं से भरे, निश्चित ही वो आपका मार्ग है। सहज चुनाव, सहज चुनाव। आप किसी दुकान पे जाते हैं, आप अपने योग्य कपड़ा देख लेते हैं, अपने योग्य चीजें देख लेते हैं। उसी प्रकार धर्म जगत में भी ऐसे प्लेटफॉर्म्स होने चाहिए जहां पे आप अपने हिसाब से, क्योंकि मेरे पास तो मैं मल्टी डायमेंशन हूं, बहुत सारे लोग हैं डायमेंशंस के, लेकिन मैं देखता हूं दुनिया में लोग मल्टी डायमेंशन नहीं। कोई व्यक्ति योगी अगर आ जाता है, वो योग की बात से सहमत होता है, लेकिन जब मैं दूसरी बात करता हूं उसकी असहमति हो जाती। तो यहां जो अभी उपस्थित है उसमें कलर भिन्न भिन्न है, लेकिन एक एक घटना घट गई है और वो है कि प्रेम से जुड़े। तो कोई योग को उपलब्ध है लेकिन वो भी प्रेम करता है, कोई तंत्र को उपलब्ध है वो भी प्रेम करता है। यहाँ पे स्त्रियां भी मुझे प्रेम करती हैं, बच्चे भी प्रेम करते हैं, सब तरीके के लोग उपलब्ध हैं। तो इस तरीके के शिविर का जल्द ही आप लोगों के बीच में घोषणा हो जाएगी कि किस तरीके का पूरे प्रारूप के साथ एक शिविर यहाँ चलेंगे, अनवरत चलेंगे, लगातार चलेंगे, और उसको मैं कंडक्ट नहीं करूंगा। मैं बैठूंगा अपने आराम से, अपने हुक्के के साथ, अपने कमरे में, क्योंकि एक बट वृक्ष की खूबी तो सबको दिखाई देती है, लेकिन एक बट वृक्ष का दर्द बहुत कम लोग देख पाते हैं। एक बट वृक्ष की खूबी हो सकती है कि उसके नीचे बहुत लोग विश्राम करते हैं, लेकिन एक बट वृक्ष का जो दर्द होता है वो ये होता है कि उसके नीचे दूसरा कोई बट वृक्ष पैदा नहीं होता। बट वृक्ष तो दूर की बात है, वृक्ष भी पैदा नहीं हो पाते क्योंकि उनको धूप नहीं मिलती। तो एक बट वृक्ष की सदा से इच्छा होती है, सदा इच्छा होती है कि वो थोड़ा सा छाया दे, वो हटा ले अपनी और धूप को आने दे, ताकि औरों को जो है वो खेलने के अवसर मिले। ये दर्द मैंने 20 साल पहले महसूस किया था।
बीस साल पहले मेरे संगत में कुछ लोग रहे। मैं समझता था कि संग में रखना ही एक यात्रा का पूर्ण हो जाने का तरीका होता होगा, अनुभव नहीं था। और अध्यात्म के अनुभवों के संबंध में एक बात जान लीजिए, किसी को घटना घट सकती है जिसको आप बुद्धत्व कहें, मोक्ष कहें, जो भी कह लीजिए, लेकिन वो घटना तो ऐसी घटना है कि तुम्हारे पास आँख आ गई, लेकिन सारे अनुभव आ गए, इसके लिए आपको बाजारों में भटकना पड़ता है। तो उस समय आँख थी, अनुभव नहीं थे, लेकिन जो घटनाएँ घटी उनसे अनुभव हुए। तो उस समय भी कुछ लोग मेरे निकट ऐसे रहे जो प्रेम तो करते थे, लेकिन धीरे धीरे मैंने उन्हें देखा कि वो गुरुडम में पड़ने लगे। उन्हें मुझसे जलन महसूस होने लगी, उन्हें मेरे प्रति क्रोध आने लगा। ये बिल्कुल स्वाभाविक है, जैसे एक पिता अपने बच्चे को दुकान की चाबियाँ ना दे रहा हो तो बच्चे के अंदर आने लग जाता है, खून के रिश्तों में आने लग जाता है। ये तो फिर भी प्रेम की बात थोड़ी सी है और अलग ढंग के प्रेम की है, इसमें भी आ जाता है। तो मुझे उस वक्त एहसास हुआ था कि ये, ये मर गया। शायद उसको ये एहसास हो या ना हो, वो आज अगर मुझे सुन रहा होगा तो गाली भी दे सकता है, लेकिन मुझे उस वक्त एहसास हो गया था कि अनजाने में मैं पवित्र पापी हूँ, पापी भी हूँ, पवित्र भी हूँ। पवित्र इसलिए क्योंकि पाप मैंने किया नहीं जानबूझ के, लेकिन पाप हुआ है तो पापी तो हूँ। उसके बाद मैंने ये बात अंदर से थी मेरे कि मैं एक दिन तो हटूँगा, उन लोगों के लिए स्थान दूँगा, लेकिन फिर ऐसे लोग ना मिले। बीस साल में मैंने कई हजार लोगों की संगत की, लेकिन ऐसे लोग नहीं मिले कि जिनके लिए मैं हटता। मैं हटने को तैयार रहता हूँ हमेशा, लेकिन ऐसे लोग तो मिले जिनके लिए हटें। ऐसा थोड़ी ना कोई पत्थर आके बट वृक्ष के नीचे बैठ जाए और कहे कि थोड़ा सा हटो और मैं जम जाऊँगा।
हीरा हो तो निखारा जा सकता है, पत्थर को हीरा जौहरी भी नहीं बना सकता। हाँ, पत्थर को इतना कह सकते हैं कि बेटा अभी और जलो, अभी और फूको, अभी कोयला बनो, अभी राख हो, एक लंबी प्रक्रिया के बाद तुम्हारे अंदर संभावनाएँ हो जाएँगी। तो मेरे पास बहुत लोग आते हैं, हीरे भी आए, हीरो को निखारने का काम करता हूँ, कंकड़ पत्थर भी आ जाते हैं तो उनको कोयला बनने की ओर धक्का देता हूँ। निखार में उनको भी रहा हूँ, लेकिन प्रक्रिया बहुत लंबी है। उस प्रक्रिया में ना जाने कितनी बार ये शरीर बदल जाएगा, इतनी लंबी प्रक्रिया है, लेकिन फिर भी करना पड़ता है, क्योंकि मैं आया हूँ, आया था और आता रहूँगा। ऐसा नहीं है कि मैं आज यहाँ बोल रहा हूँ, मैं पहले भी कई बार बोला और मैं आगे भी कई बार बोलूँगा। मैं मोक्ष हूँ, मैं मरता नहीं हूँ, मैं शरीर बदल लेता हूँ। लोग सोचते हैं जो मोक्ष को उपलब्ध हुआ वो कभी नहीं आता। बात उल्टी है, जो कभी मरता ही नहीं वो यहाँ से कभी जाता ही नहीं। हाँ, लेकिन तुम समझ नहीं पाओगे अभी इस चीज को, लेकिन फिर भी सुन लो, कानों में डाल लो। कभी जीवन में तुम्हारे कुछ ऐसे सूत्र आएँगे तो तुम्हें मेरी बात थोड़ा सा सहारा देगी। तो तुम तो मर सकते हो, मेरे मरने का कोई उपाय नहीं, इसलिए मेरी ज़िम्मेदारी बड़ी है और उसके तहत अब रिटायरमेंट का वक्त आया है। मैं ये नहीं कहता मैं कल रिटायर हो रहा हूँ, अभी रिटायरमेंट के पहले की अवस्था वामप्रस्थ है, भाव आ गया है, तैयारियाँ शुरू हो गई। ओशो कुंभ से पहले मैं यहाँ बच्चों से कह चुका था कि आने वाले वक्त में कुछ लोगों को जिम्मेदारियाँ मिलने वाली। ओशो कुंभ मैंने निपटा दिया, थोड़ा हँसी के मूड से कह रहा हूँ, करोड़ों रुपए कमा लिए, अपना धंधा सेट, ब्याज आता रहेगा और रिटायरमेंट तो तभी लिया जाता है ना। तो फिलहाल कल, कल शाम को फिर इसी वक्त मैं उन लोगों के नाम आपके सामने रखूँगा जो लोग इस कार्य को आगे बढ़ाएँगे। अभी जो मुझे कहना था मैंने कहा, और आज कहने के साथ ही मैं बहुत निर्भर हूँ।
आपके समक्ष मैंने अपनी बात को रख पाया, इसके लिए मैं स्वयं का बहुत आभारी हूँ, आप सब पे भारी हूँ। प्रणाम।
Audio Jungle. Audio Jungle.